Hello guys, this is Anurag Jha, you are watching education Baba. दोस्तों आज जो हम लोग बात करने वाले हैं Chemistry के कुछ ऐसे important questions जो कि हमारे एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं और पूछे जाते रहे हैं। ठीक है, तो ये देख लीजिए, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस मैंने कलेक्ट किए हैं जो कि बार बार पूछे गए हैं और इसका मैंने एक पार्ट और भी बनाया है, तो वो आप लोग जाके देख सकते हो। वीडियो के लास्ट में या डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से देख सकते हो। आप लोग पहले इस वीडियो को देख लो तो फिर बाद में उसको भी देख लेना। ठीक है, तो यहाँ पे देख लीजिए आपका पहला क्वेश्चन जो है आप दे रहा है कि क्या होता है जब इथाइन को ठंडे क्षारीय के एम एन ओ फोर के साथ अभिक्रिया कराई जाती है। ठीक है, और ये जो है क्वेश्चन आपका 2016 के सेट ए में और 2014 में पूछी गई है। 2014 में एक ही सेट था, ठीक है, और 2016 में चार सेट थे। ठीक है, तो यहाँ पे 2016 के ए में पूछा गया है। यहाँ पे देख लीजिए आपका उत्तर क्या हो जाएगा, इथाइन को जब के एम एन ओ फोर की उपस्थिति में अभिक्रिया कराई जाती है तो ऑक्जेलिक अम्ल का निर्माण होता है। अब देखिए यहाँ पे रिएक्शन मैंने लिख दिया। दोस्तों रिएक्शन लिखना Chemistry के सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो रिएक्शन निश्चित रूप से लिख दिया कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे देख लीजिए आपका दे रहा है C H triple bond C H, ठीक है, और ये के एम एन ओ फोर से रिएक्शन कर रहा है तो क्या बनाएगा, सी टू एच टू, यहाँ पे देख लीजिए C two H two O four, ठीक है, ये बनाएगा ऑक्जेलिक अम्ल। तो यहाँ पे मैंने स्ट्रक्चरल फार्मूला लिख दिया है, तो यहाँ पे जो है यही लिखिएगा स्ट्रक्चरल फार्मूला, क्योंकि ऑर्गेनिक में स्ट्रक्चरल फार्मूला ही लिखा जाता है। ठीक है, तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्या होता है जब इथाइल अल्कोहल का ऑक्सीकरण होता है। ठीक है, ये क्वेश्चन जो है आपको 2016 के सेट ए में तथा 2014 में पूछे गए हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो इसको निश्चित रूप से पूरा देखिएगा। ठीक है, और आराम से देखिए, इसके और भी पार्ट जो हैं अभी आने वाले हैं, क्योंकि अभी जो है आपके शॉर्ट आंसर्स ही आ रहे हैं, इसके बाद जो है लॉन्ग आंसर्स भी मैं दूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे देख लीजिए पहले क्वेश्चन, यहाँ पे आंसर क्या है, इथाइल अल्कोहल को जब ऑक्सी का जब ऑक्सीकरण होता है तो यह एसिटिक अम्ल बनाता है। ठीक है, तो एसिटिक अम्ल कैसे बनाता है, तो यहाँ पे रिएक्शन देख लीजिए। रिएक्शन है आपका C two H five O H, यानी कि इथाइल अल्कोहल का जब ऑक्सीकरण होता है तो ये क्या बनाता है, C H three C H O बनाता है। ठीक है, सी एच ओ बनाता है, यानी कि इसका इथेनॉल हो जाएगा, इथेनॉल। अब देखिए इथेनॉल का जब ऑक्सीकरण होगा तो क्या बनाएगा, C H three C O O H, यानी कि एसिटिक अम्ल बना देगा। ठीक है, तो ये आप लिख दीजिएगा। देखो अगर रिएक्शन भी लिख देते हो तो आपको मार्क्स मिल जाते हैं। ठीक है, तो रिएक्शन लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एसी एसिटल्डिहाइड विरंजक चूर्ण के साथ गर्म किया जाता है तो क्या होता है। ठीक है, ये भी क्वेश्चन जो है आपको 2016 के ए सेट में और 2014 में पूछा गया है। ठीक है, तो यहाँ पे देख लीजिए एसिटल्डिहाइड को विरंजक चूर्ण के साथ जब गर्म किया जाता है तो यह फॉर्मिक एसिड और ट्राइक्लोरोमीथेन का निर्माण करता है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए आपका क्या हो जाएगा, C A O C L C L, ठीक है, ये जो है कैल्शियम हाइपोक्लोराइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कैल्शियम हाइपोक्लोराइट, ठीक है। इसको जो जल में अभिक्रिया करवाएंगे तो ये क्या बना देगा, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है, जिसको बोलते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बोला जाता है, ठीक है, और सी एल टू बनाएगा। इसके बाद देखिए जब फिर अब जो है अब इसको रिएक्शन करवाएंगे तो क्या बनाएगा, C H three C H O, ठीक है, इसको क्या बोला जाता है, तो इसको बोला जाता है एसिल एसिटल डिहाइड, ठीक है, जो कि अपना ये पे पूछ रहा है। तो यहाँ पे देखिए इसको अब जो सी एल थ्री के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो क्या बनाएगा, C C L three C H O बना देगा, ठीक है, जिसको बोला जाता है ट्राइक्लोरो एसिटिल एसिटल डिहाइड, ठीक है, ट्राइक्लोरो एसिटल डिहाइड बोला जाता है इसको, ठीक है। उसके बाद देखिए जब इसको रिएक्शन करवाएंगे ट्राइक्लोरो एसिटल डिहाइड को, तो यहाँ पे देख लीजिए two C C L three C H O यानी कि एसिटल डिहाइड है जो है अब अभिक्रिया करेगा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, यानी कि कैल्शियम हाइपो ऑक्साइड से जब अभिक्रिया कर लेगा तो यहाँ पे बनाएगा आपका two C H C L three यानी कि ट्राइक्लोरोमिथाइन बना देगा, ठीक है। और उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट जो है और जो क्या बनाएगा, तो अब देखिए सी ए एच सी ओ का होल ट्वाइस, ठीक है, यानी कि फॉर्मिक एसिड आपका बना देगा यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन आपका हो गया। और दोस्तों जब शॉर्ट आंसर्स आप लिखते हो ना तो आप लोग एक चीज़ याद रखो कि जो जब शॉर्ट आंसर्स लिख रहे हो तो 20 से 30 शब्द होने ही चाहिए, ठीक है। 20 से 30 शब्द के बीच में आप लोग लिखो, आपको मार्क्स पूरे मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसी भी किसी अभिक्रिया यानी कि यहाँ पूछ रहा है क्वेश्चन कि थ्रेशोल्ड अभिक्रिया यानी कि थ्रेशोल्ड ऊर्जा की परिभाषा दें। तो अब देखिए यहाँ पे थ्रेशोल्ड ऊर्जा का परिभाषा, अब ये क्वेश्चन जो आपका 2016 के ए सेट में और 2011 में पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे बोल रहा है कि थ्रेशोल्ड एनर्जी होता क्या है। तो थ्रेशोल्ड एनर्जी वो होता है जब किसी, देख लो यहाँ पे एटम है, ठीक है, इसमें इलेक्ट्रॉन्स हैं बहुत सारे, ठीक है। अब यहाँ पे कोई ऊर्जा आया, यहाँ पे दिए, अब इतना ऊर्जा देंगे कि ये, ये अपने सरफेस को छोड़ के निकल जाए, ठीक है। तो ये निकलने में जितना ऊर्जा हम लोग दे रहे हैं ना, इसी को क्या बोला जाता है, इसी एनर्जी को क्या बोला, थ्रेशोल्ड एनर्जी। मतलब कि किसी अभिक्रिया में परमाणु से इलेक्ट्रॉन को अलग करने के लिए दी गई न्यूनतम ऊर्जा को क्या बोला जाता है, थ्रेशोल्ड एनर्जी बोला जाता है। इसको सूचित किस चीज़ से किया जाता है, एच न्यू से, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अभिक्रिया की कोटि की परिभाषा दें, ठीक है। इसको पूरा देखिएगा क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस जो है आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। और मेरे हिसाब से तो bihar board के का जो पैटर्न है क्वेश्चन पूछने का, ठीक है, bihar board जो जिस तरह से क्वेश्चन पूछता है उस हिसाब से आपको जो है निश्चित रूप से चार या पाँच साल पीछे तक के क्वेश्चंस को निश्चित रूप से क्लियर करना चाहिए। तो अगर आप लोगों को इस तरह की वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर लेना, ठीक है, और नीचे जाकर comment में लिखना, ठीक है। तो अगर अच्छी प्रतिक्रिया आई तो आप लोगों की, तो मैं निश्चित रूप से जो है आपको वो चार पाँच साल के क्वेश्चन आंसर्स करवा ही दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन जो है आपका अभिक्रिया की कोटि की परिभाषा दें, दो हज़ार सोलह के ए और दो हज़ार ग्यारह में पूछी गई है। इसका उत्तर क्या हो जाएगा यहाँ पे देख लीजिए। किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों की संख्या जिनका सांद्रण अभिक्रिया के फलस्वरूप बदल जाता है उससे क्या कहा जाता है, अभिक् कोटि कहा जाता है, ठीक है, अभिक्रिया की कोटि कहा जाता है, ठीक है, यहाँ पे अभिक्रिया की कोटि कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फैराडे के विद्युत अपघटन का प्रथम नियम को लिखें। ये जो है दो हज़ार ग्यारह के ए सेट में और दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका उत्तर क्या हो जाएगा, विद्युत द्वारा अपघटन में रासायनिक विघटन की मात्रा विद्युत अपघटन में प्रवाहित विद्युत धारा के मात्रा के समानुपाती होता है। यानी कि यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, विद्युत धारा, तो M directly proportional to I, ठीक है, एम क्या हो जाएगा मात्रा और आई क्या हो जाएगा विद्युत धारा हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका शॉर्ट शॉटकी त्रुटि तथा फ्रैंकलिन त्रुटि के बीच अंतर लिखें, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है आपका दो हज़ार सोलह के ए सेट में और दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया है। तो यहाँ पे देख लीजिए आपका जो है उत्तर, शॉटकी जो शॉटकी दोष में धनायन तथा ऋणायन अपने जालक स्थान से पूर्णतः हट जाते हैं तथा इस दोष में क्रिस्टल का घनत्व घट जाता है, जबकि फ्रेंकेल दोष में एक आयन अपने जालक बिंदु को छोड़कर अंतरकोशिकीय स्थल में आ जाते हैं। इसमें घनत्व के क्रिस्टल के घनत्व में कोई परिवर्तन नहीं होता। यानी कि आप देख लीजिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, शॉटकी दोष में क्या हो जाएगा कि क्रिस्टल का जो घनत्व होगा, ठीक है, क्रिस्टल का जो घनत्व होगा वो क्या हो जाएगा, घट जाएगा, लेकिन जो फ्रैंकल फ्रैंकल दोष होगा उसमें क्रिस्टल का जो घनत्व होता है वो कांस्टेंट रहता है, वो नहीं बदलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका विद्युत रासायनिक तुल्यांक की परिभाषा दें, दो हज़ार सोलह के ए सेट में और दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, किसी विद्युत अपघटन में एक एम्पियर की धारा एक सेकंड तक प्रवाहित करने पर पदार्थ के एकत्रित भार को रासायनिक तुल्यांक कहते हैं। तो रासायनिक तुल्यांक क्या हो जाएगा, एक एम्पियर धारा को एक सेकंड तक प्रवाहित करने पर क्या हो जाता है, जितना पदार्थ को वो विक्षेपित करता है, प्रक्षेपित कर देता है, वो उसको क्या बोला जाता है, रासायनिक तुल्यांक बोला जाता है, ठीक है। और दोस्तों इसका पिछला पार्ट भी आप लोग देख लेना, ठीक है। और ये इसका जो pdf है वो आप लोगों को मिल जाएगा शाम तक नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए, पहला क्वेश्चन नंबर सात है आपका, क्वथनांक के उन्नयन से आप क्या समझते हैं। ये भी क्वेश्चन जो आपका 2016 के ए सेट में और 2011 में पूछा गया है। तो यहाँ पे देख लीजिए आपका उत्तर, शुद्ध विलायक में विलेय की मात्रा घुलाने पर बने हुए विलयन के क्वथनांक विलायक के क्वथनांक से बढ़ जाता है, जिसमें क्वथनांक का उन्नयन, जिसे क्या कहा जाता है, क्वथनांक का उन्नयन कहा जाता है। अब यहाँ पे देखिए क्या होता है कि विलायक यानी कि सॉल्वेंट का जो क्वथनांक होता है वो सोल्यूट के क्वथनांक से बढ़ जाता है, तो यहाँ पे उसी को क्या क्वथनांक उन्नयन कहा जाता है। जैसे देख लीजिए यहाँ पे, जिसे डेल्टा टीबी के द्वारा सूचित किया जाता है, ये याद रखिएगा आप लोग, ठीक है, डेल्टा टीबी के द्वारा सूचित किया जाता है। अर्थात अब देखिए इसका जो कुल आपका यहाँ पे जो जो बात बताई गई है उसका कुल अर्थ ये है कि डेल्टा टीवी जो है वो बराबर होता है किसके, delta TV minus delta TV naught के, ठीक है। डेल्टा टीवी क्या है, विलयन का क्वथनांक है, और डेल्टा टी नॉट क्या है, विलायक का क्वथनांक है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, और ये जो है आपका लास्ट क्वेश्चन भी है। तो ताम्र धातु के साथ 50% तनु नाइट्रिक अम्ल की अभिक्रिया को लिखें, 2016 के ए और 2013। दोस्तों ये सारे क्वेश्चन एक बार आप कॉपी पे कलम, कॉपी कलम लेके एक बार ज़रूर लिख लेना, ठीक है, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख लेते हो वो चीज़ आप कभी नहीं भूलते, ठीक है। तो एक बार लिखिएगा ज़रूर इसको। चलिए देख लीजिए, यहाँ पे अभिक्रिया ही पूछ रहा है तो आप सीधे सीधे अभिक्रिया लिख दीजिए, क्योंकि साइंस के पेपर में आप एक्स्ट्रा बातें ना लिखें, सीधे टू द पॉइंट की बातें लिखें, लेकिन कोई पॉइंट छूटनी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे देख लीजिए थ्री सी यू यानी कि तीन अणु जो है कॉपर का और plus eight H N O three, ठीक है, नाइट्रिक अम्ल तनु जो है अब अभिक्रिया कर रहा है तो क्या बनाता है, three C U N A N O three two, N O three का होल ट्वाइस बनाता है। तो इसका यहाँ पे क्या हो जाएगा, और उसके बाद जो है एन ओ बना देता है। तो यहाँ पे जो है आपका three C U N O three का होल ट्वाइस जो है कॉपर टू नाइट्रेट बोला जाता है इसको। इसको क्या बोला जाता है, कॉपर टू नाइट्रेट। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कॉपर टू नाइट्रेट, बताना पड़ता है, ठीक है, कॉपर टू नाइट्रेट बोला जाता है इसको। और एन ओ, उसके बाद क्या है आपका एन ओ, इसको क्या बोला जाता है, नाइट्रेट ऑक्साइड। इसको क्या बोला जाता है, नाइट्रेट ऑक्साइड, ये याद रखिएगा नाइट्रेट ऑक्साइड। और उसके बाद क्या बनाता है ये, फोर एच टू ओ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं आपके। और दोस्तों एक बार कमेंट बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पे आप अपनी फीडबैक ज़रा ज़रूर दीजिएगा, ठीक है, कि वीडियो कैसी लगी आपको। और इसके बाद सोचा जाएगा कि और भी पार्ट्स लाने हैं या नहीं लाने हैं। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।